में मेजर स्केल पे पैरामिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस को डिप्लॉय कर दिया गया है। Bangladesh के चौसठ डिस्ट्रिक्ट्स में से 35 डिस्ट्रिक्ट्स में पैरामिलिट्री को डिप्लॉय किया गया है। 10 डिस्ट्रिक्ट्स में हिंदू और मुस्लिम्स के बीच में क्लैशेस देखने को मिले हैं। ये क्लैशेस तब शुरू हुए जब क्यूमिला नाम की जगह पे एक सोशल मीडिया पोस्ट के थ्रू फेक न्यूज फैली कि कुरान की यहाँ पे अपमान किया गया है। उसके बाद जहां जहां पे भी Durga Puja के सेलिब्रेशंस हो रहे थे वहां पे हिंदू कम्युनिटी के मेंबर्स को टारगेट किया जा रहा है। ओवरऑल हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं। पूरे Bangladesh में 17 हिंदू टेम्पल्स को अटैक किया गया है और बहुत सी मूर्तियों को यहाँ पे डिस्ट्रॉय किया गया है। कई सौ लोग यहाँ पे इंजर हो चुके हैं। नोआखाली नाम के डिस्ट्रिक्ट्स में भी बहुत यहाँ पे आप कह सकते हैं वायलेंस हुआ। ये वही नोआखाली है जहां पे इंडिपेंडेंस से पहले भी मुस्लिम लीग के डायरेक्ट एक्शन डे के चलते काफी सारा वायलेंस हुआ था। एक इस्लामिक वेव सी देखने को मिल रही है Bangladesh में। जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी Bangladesh गए थे तब उस समय पे भी ओवरऑल नरेंद्र मोदी जी के अगेंस्ट बहुत एजिटेशन हुआ था। ऐसा बोलते हैं कि Bangladesh के अंदर एक प्रॉपर प्रोपोगंडा और कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसके चलते बहुत हद तक एंटी इंडिया दिखाया जा रहा है बीजेपी पार्टी को। ऐसा दिखाया जा रहा है कि बीजेपी पार्टी एंटी मुस्लिम है। तो ओवरऑल बीजेपी पार्टी के एक्शंस को लेके इंडिया को क्रिटिसाइज करना और साथ-साथ Bangladesh के अंदर ये जो कम्युनलाइजेशन का माहौल है ये पिछले कुछ महीनों में सर चढ़ के दिखता हुआ नजर आ रहा है। इस प्रकार के अटैक्स इससे पहले 2016 में Hindu Minorities के अगेंस्ट देखने को मिले थे, जब कई हिंदू घरों को जला दिया गया था। उस समय पे शेख हसीना की रूलिंग पार्टी के कुछ लोग भी इन्वॉल्व थे, हालांकि बाद में उनको सजा भी दी गई थी। 2012 में Bangladesh में ऐसे 12 बुद्धिस्ट टेम्पल्स और मोनास्ट्रीज को कॉक्स बाजार में मुस्लिम मॉब्स ने जला दिया था। ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन the guardian पे दे रखी है। न्यूयॉर्क टाइम्स में भी इसको बहुत एक्सटेंसिवली कवर किया गया है। रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म इस हद तक सर चढ़ के बोल रहा है कि Bangladesh के स्टार क्रिकेटर जिनका नाम है शाकिब उल हसन, आपने सबने नाम सुना होगा उनका, ये जब कलकत्ता आए थे तो ये हिंदू टेम्पल विजिट करने गए थे और वहां पे इन्होंने एक सेरेमनी परफॉर्म की थी। इस बात को लेके Bangladesh में खासा बवाल हुआ था कि एक मुस्लिम हिंदू टेम्पल में क्यों जा रहा है, और बाद में शाकिब उल हसन को प्रेशर में आके ये डिक्लेयर करना पड़ा कि वो एक प्राउड मुस्लिम है और वो हिंदू धर्म से कोई बहुत वैसा नाता नहीं रखते। तो कुल मिला के यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कम्युनलाइजेशन की टेंडेंसी है वो इस समय पे Bangladesh में आग पकड़ रही है। और ऑब्वियस सी बात है, इसके पीछे बहुत सा fake media propaganda, misinformation through social media, ये सब फैलाया जाता है। यहाँ पे हमें तारीफ करनी चाहिए शेख हसीना की, जो कि Bangladesh की पॉलिटिकल पार्टी आवामी लीग की हेड है, जो कि यहाँ पे इन कम्युनल सेंटिमेंट्स को फैलने से रोक रही हैं। बहुत हद तक जो अपोजिशन है आपका Bangladesh में, जिसको आप Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी बोलते हो, वो बहुत ज्यादा कम्युनलाइजेशन की तरफ जाता है, Hindu Minorities के अगेंस्ट एक्ट करने वाली बातें।
तो ये जो पॉलिटिक्स है ये भी Bangladesh में बहुत डोमिनेंट है। अभी के लिए जो अवामी लीग की सरकार है तो ऑटोमेटिकली पैरामिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस को स्ट्रिक्ट वार्निंग दी गई कि किसी भी प्रकार का कम्युनलाइजेशन नहीं होना चाहिए। अगर अपोजिशन की सरकार होती तो भगवान ही मालिक है यहाँ पे क्या होता। Bangladesh में पहले भी बहुत कम्युनलाइजेशन हो चुका है। जब बाबरी मस्जिद डिमोलिशन हुआ था इंडिया के अंदर, उस समय पे Bangladesh में जो हिंदूज फंस गए थे उनके बहुत बुरे हालात हो गए थे। एक ऑथर है Bangladesh की तस्लीमा नसरीन, उन्होंने इसके ऊपर नॉवल भी लिखी है लज्जा, जो कि ज्यादातर कंट्रीज में बैन है, जहां पे उस समय पे Bangladesh के अंदर जो हिंदूज थे उनके क्या बुरे हालात थे इसके बारे में पॉइंट आउट किया गया है। कुल मिला के इस्कॉन जैसे ऑर्गेनाइजेशंस ने, जो कि एक इंटरनेशनल रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है, आपका कृष्ण धर्म, कृष्ण भगवान के साथ जुड़ा हुआ है, उसने एक इंटरनेशनल अपील जारी की है और इंटरनेशनल कम्युनिटी का ध्यान Bangladesh की तरफ लाने की कोशिश की जा रही है। तो Bangladesh की रूलिंग एस्टेब्लिशमेंट इस समय पे प्रेशर पे है और किसी भी प्रकार से इस कम्युनल सेंटिमेंट्स को दबाने की कोशिश कर रही है। Let's see आगे आने वाले समय में क्या होने वाला है। क्योंकि ऑब्वियस ही बात है, अगर एक रिलीजन के लोगों को उनका त्योहार ही मनाने की परमिशन नहीं दी जा पाएगी तो डेमोक्रेसी तो सिर्फ नाम की रहेगी वो। तो ये था एक न्यूज़ का छोटा सा एनालिसिस, जिसमें जो भी अपडेट्स आएंगे वो मैं आपको आगे दे दूंगा। Have a great day friends. Video को लाइक और शेयर का बटन दबा दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। हर चीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और आप चाहें तो इन वीडियोस के लिए सपोर्ट भी कर सकते हैं ज्वाइन बटन दबा के। Have a great day, good bye.